हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं साइनस और Sinusitis के बारे में। इसमें हम लोग एक्यूट Sinusitis क्या होता है, क्रोनिक Sinusitis क्या होता है, उसका ट्रीटमेंट क्या होता है, उसका सिम्टम्स क्या होता है, इन सब का डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं साइनस के बारे में। तो जैसा कि आप मेरे चेहरे में देख रहे हैं कि मैं कुछ रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये बेसिकली हमारे फेस में चार टाइप का साइनस होता है, या फिर यूँ कहें कि हमारे जो हेड है उसमें चार टाइप का साइनस होता है। ये ऊपर वाला जो पोर्शन है इसको हम लोग बोलते हैं फ्रंटल साइनस। उसके बाद फिर ये वाला जो पोर्शन होता है, मतलब ये साइनस दोनों साइड ही होता है, एक हमारा राइट साइड होता है, एक हमारा लेफ्ट साइड होता है। तो ये जो ब्लू वाला दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं इथनॉइड साइनसेस। उसके बाद फिर ये जो मेरा गाल के ऊपर में दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं मैक्सिलरी साइनसेस। और उसके बाद यहाँ पर आपको शायद ये नहीं दिख रहा होगा, लेकिन अब दिखा होगा, और ये इस साइड में भी है, तो इसको हम लोग बोलते हैं स्फेनॉइडल साइनस। अब हम लोग इसका पोजीशन का डिस्कशन करेंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मेरे चेहरे में एक सर्टेन पोजीशन में है, बट एक्चुअली में बाहर में तो दिखता नहीं है साइनस। जो जो पोजीशन मैंने दिखाया है उसी के अंदर में साइनसेस प्रेजेंट होता है। तो जो ऊपर वाला फ्रंटल साइनस है ये क्या होता है, हमारा जो आंख है उसके ऊपर में होता है, यहाँ पर अंदर में। ये जितने भी साइनसेस हैं एक टाइप के कैविटी है जिसमें एयर भरा होता है और कुछ सिक्रीशंस होता है, उनका डिस्कशन हम लोग बाद में करेंगे। अब ये जो सेकंड टाइप का साइनस है, यहाँ पर जो इथेनॉइड साइनस है वो क्या होता है, आंख के साथ साथ होता है, यहीं पर जहां पर आंख है उसी के साथ साथ यहीं पर अंदर में होता है। थर्ड जो साइनस है ये वाला मैक्सिलरी, वो क्या होता है, आंख के नीचे में होता है, मतलब ये गाल के अंदर में होता है ये। उसके बाद फिर जो लास्ट स्फेनॉइडल साइनस है, जो ये वाला है या फिर ये वाला है, तो स्फेनॉइडल साइनस क्या होता है, जो हमारा आंख होता है उसके पीछे में होता है। तो हमारा आंख इधर तक हो सकता है, मेरा आंख होगा, उसके बाद उसके पीछे में, तो आंख के पीछे वाले पोर्शन में इधर अंदर पे होगा, तो अंदर में मैं फिट तो नहीं कर सकता ना, या फिट भी कर दिया किसी तरीके से तो दिखेगा नहीं आपको। तो ये पोजीशन होता है जो हमारे चार साइनसेस हैं उसके। तो बेसिकली जो साइनसेस हैं ये क्या होते हैं, एक तरीके का ये कैविटीज है जो हमारे फेस में प्रेजेंट होता है, और इन कैविटीज से थिन म्यूकस का सिक्रीशन होता है, और ये आपस में एक दूसरे से चैनल से कनेक्टेड रहते हैं। इस म्यूकस का जो सिक्रीशन होता है हमारे नाक के अंदर में होता है। तो ये जो म्यूकस है वो बेसिकली हमारा नोज को क्लीन करके रखता है। अपार्ट फ्रॉम this जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसको भी ये प्रिवेंट करने का काम करता है। तो एक तरीके से ये हमारे को सेफ्टी प्रदान करता है। नॉर्मल कंडीशन में देखा जाए तो जो भी साइनसेस होते हैं उसमें एयर भरा हुआ होता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है किसी कारण से उसमें लिक्विड फील हो जाता है और उसके बाद फिर उस साइनस में इन्फेक्शन हो जाता है, यूजुअली बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं Sinusitis, ठीक है, या फिर इसी को हम लोग राइनोसाइटिस भी बोलते हैं। दोनों ही इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि भाई साइनस कहाँ पर कैसे प्रेजेंट होता है। तो पहले इसको मैं उतार देता हूँ, उसके बाद आगे का वीडियो कंटिन्यू करते हैं।
तो अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं सबसे पहले जो मेन रीजन है, मेन कारण है Sinusitis का, वो क्यों होता है। तो ये बेसिकली इन्फेक्शन से हो सकता है, कई बार वायरल इन्फेक्शन होता है, कई बार बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, कई बार फंगल इन्फेक्शन होता है, बट मोस्टली बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से Sinusitis होता है। नेक्स्ट जो कॉमन कोल्ड है वो भी Sinusitis प्रोड्यूस करने का क्षमता रखता है। नेक्स्ट होता है नसल या फिर सीजनल एलर्जीज होता है किसी को, तो उससे भी ये चीज़ डेवलप हो सकता है। नेक्स्ट किसी को पॉलिप्स है, पॉलिप्स मीन्स जो अनवांटेड टिश्यू का ग्रोथ हो जाता है जो हमारे पास साइनस है उसके अंदर में, तो उसकी वजह से Sinusitis हो सकता है। नेक्स्ट अ डेविएटेड सेप्टम, तो हमारे पास जो सेप्टम होता है दोनों नाक के बीच में एक कार्टिलेज होता है, आपने देखा होगा, ऐसा वो हड्डी जैसा रहता है लेकिन हड्डी नहीं रहता है वो, ठीक है, जिसको हम लोग कार्टिलेज बोलते हैं। तो ये जो कार्टिलेज है वो दोनों नाक को बराबर डिवाइड कर लेता है और वो स्ट्रेट रहता है। तो जब वो स्ट्रेट नहीं रहता है, किसी तरीके से उसमें डेविएशन, उसका शेप बिगड़ जाता है, तो उसकी वजह से भी Sinusitis हो सकता है। नेक्स्ट है a weak immune system from illness और मेडिकेशंस। किसी तरीके के इलनेस या फिर मेडिकेशन की वजह से इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है तब भी Sinusitis हो सकता है, मीन साइनस में इन्फेक्शन हो सकता है। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं एक्यूट बैक्टीरियल Sinusitis. मतलब बेसिकली चार टाइप का Sinusitis होता है, जिसमें एक्यूट बैक्टीरियल Sinusitis होता है। तो ये बेसिकली बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होता है। इसका सिम्टम्स क्या क्या है? रनी नोज होगा, इसमें स्टफी नोज होगा, मतलब स्टफिंग हो जाएगा नोज में, मतलब जाम हो जाएगा एक तरीके से। Facial pain that does not go away after ten days, मतलब फेस में पेन होगा और वो दस दिन बाद भी नहीं जाएगा। तो फेस में क्या होगा, जो भी साइनस इन्फेक्टेड रहता है वहीं पर वो बेसिकली प्रोमिनेंट पेन होता है। जैसे अपर वाले में होगा, जिसको हम लोग बोलते हैं फ्रंटल में, तो इस जगह में पेन होगा। इथेनॉइड में होगा तो इस जगह में पेन होगा, यहाँ पर ये आंख के बराबर। उसके बाद मैक्सिलरी होगा तो यहाँ पर आंख के नीचे में पेन होगा। उसके बाद फिर जो स्फेनॉइडल होगा तो आंख के अंदर में, आंख के पीछे में दर्द होगा। तो उसकी वजह से आप पता लगा सकते हैं कि भाई कौन से साइनस में इन्फेक्शन हुआ, एक आपको आइडिया लग सकता है। अब इसमें हम लोग नेक्स्ट देखते हैं तो क्रोनिक Sinusitis, इसका क्या है, इसमें नसल कंजेशन होगा, ड्रेनेज होता है, उसके अलावा जो फेशियल पेन है वो भी होता है, फेशियल प्रेशर जैसा फील होगा, ऐसा लगेगा कोई फेस को ऐसे आपको दबा रहा है, प्रेशर पड़ रहा है। उसके अलावा decreased sense of smell for at least twelve weeks, तो आपका जो स्मेलिंग का सेंस है, आप जो सूंघने की क्षमता है वो डिक्रीज्ड हो जाएगी और ये डिक्रीज कम से कम 12 हफ्ते तक रहेगी, मतलब लगभग तीन महीने तक।
तो आपको फिर वो क्रोनिक Sinusitis का सिम्टम्स है। इसमें नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सब एक्यूट Sinusitis है। तो सारे Sinusitis के ही सिम्टम रहेंगे, बट वो सिम्टम आपका चार से बारह हफ्ते तक रहेगा, तो उसको हम लोग सब एक्यूट Sinusitis बोलते हैं। और यदि ये रिकरेंट एक्यूट Sinusitis हुआ तो क्या होगा? This term is used when the symptoms come back four or more times in one year and last less than two weeks each time. तो ये क्या होता है कि आपको साल में चार बार Sinusitis होगा और दो हफ्ते तक वो Sinusitis रहेगा, तो उसको हम लोग बोलते हैं रिकरेंट एक्यूट Sinusitis. आपको कंटिन्यूसली बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं रह रहा है, लेकिन बार बार दो तीन महीने में वापस आ जा रहा है, तो उसको बोलते हैं रिकरेंट। और यहाँ पर हम लोग Sinusitis की बात करें तो कई बार ये अपने आप भी ठीक हो जाता है, कई बार हमें ट्रीटमेंट का ज़रूरत पड़ता है। इसमें नेक्स्ट देखते हैं कि who gets sinusitis, मतलब ऐसे कौन लोग हैं जिनको जल्दी से Sinusitis हो सकता है, जिनको नज़ल एलर्जीज हो, जिसके नाक में एलर्जी वगैरह पॉलन ग्रेन या फिर आपका मोल्ड वगैरह या फिर धूल के कण से एलर्जी होगा उनको हो सकता है। जिनके नाक में पॉलिप्स हो, जिनको अस्थमा हो, एबनॉर्मल नोज स्ट्रक्चर, मतलब बहुत लोग का नोज का जो स्ट्रक्चर है एबनॉर्मल होता है, ठीक नहीं होता है, स्ट्रेट नहीं होता है, तो उस कंडीशन में उनको Sinusitis की कंडीशन कई बार बनती है। Smoking can also increase how often you get a sinus infection. जो लोग स्मोकिंग करते हैं उनको भी ज़्यादा चांसेस रहता है कि उनको Sinusitis हो सकता है। अब यहाँ पर आपके मन में एक और क्वेश्चन आ सकता है कि भाई जो Sinusitis है वो क्या कंटेजियस होता है? तो बेसिकली Sinusitis बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो वो कंटेजियस नहीं होता है, मतलब एक दूसरे से नहीं फैलता है, छूने से नहीं फैलता है। बट किसी को वायरल Sinusitis है जो कम लोगों को होता है तो वो कंटेजियस होगा। नेक्स्ट इसमें पॉइंट हम लोग देख लेते हैं ट्रीटमेंट का। तो ट्रीटमेंट के बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है। तो कई बार ये होता है कि जो Sinusitis है भाई अपने आप भी ठीक हो जाता है विदाउट एनी ट्रीटमेंट, बट यदि आपको ट्रीटमेंट देना पड़ा तो डॉक्टर्स कौन कौन सा ट्रीटमेंट देते हैं? सिंपल Sinusitis है तो उसमें डिकंजेस्टेंट्स वगैरह देते हैं। इसके अलावा जो ओटीसी ड्रग्स है, means over the counter drug, ऐसे ड्रग जिनको आप मेडिकल शॉप से या फिर फार्मेसी से डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं और उसको खा सकते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं ओटीसी ड्रग। तो कोल्ड और एलर्जी के लिए बहुत सारे मेडिकेशंस होते हैं, वो इसमें बेनिफिट देते हैं यदि सिंपल Sinusitis है तब। Then nasal saline irrigation, तो नाक में जो सलाइन है उसका ड्रिप डालने से, मतलब उसको मॉइस्ट करने से वो Sinusitis है वो रिड्यूस होता है या फिर ख़त्म होता है। नेक्स्ट ड्रिंकिंग फ्लूइड्स, ठीक है, तो जैसे इन्फेक्शन वगैरह हुआ है, स्पेशली वायरल इन्फेक्शन हुआ है, तो उस कंडीशन में आप फ्लूइड ज़्यादा लोगे तो वो भी जो Sinusitis है उसको रिड्यूस करने का काम करता है। अब हम लोग देख लेते हैं कि मॉडरेट Sinusitis क्या होता है। तो जो सिंपल Sinusitis है वो बेसिकली कोल्ड एंड कफ जैसा ही होता है, तो उसका आपने ट्रीटमेंट लिया, उसके बाद दस दिन बाद भी वो ठीक नहीं हो रहा है, फिर आपको समझना चाहिए कि भैया मॉडरेट Sinusitis के सिम्टम्स हैं, फिर आपको फिजिशियन को दिखाना चाहिए और उसके लिए आपको फिर कोई एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब करेंगे, ठीक है। उसके अलावा आपको इंट्रानेसल स्टेरॉइड प्रिस्क्राइब करेंगे स्प्रे के फॉर्म में।
ओरल या फिर टॉपिकल डिकंजेस्टेंट देंगे तो उससे आपको वो चीज़ ठीक हो जाएगा। इसके अलावा भी आपका Sinusitis ठीक नहीं हो रहा है, बहुत लंबे समय तक चल रहा है, तो फिर आप डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए और डॉक्टर आपका इन बिटवीन फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे या फिर आपका जो नाक का एंडोस्कोपी करेंगे, या फिर ज़्यादा ही वो आपका ठीक ही नहीं हो रहा है तो सिटी स्कैन भी कर सकते हैं। उसके बाद टॉपिकल एंटी हिस्टामिनिक स्प्रे दिया जाता है या फिर ओरल पिल दिया जाता है, ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट दिया जाता है, ठीक है, जो इन्फ्लेमेशन वगैरह जो होता है ना उसको कम करता है, because sinusitis जब होता है तो वहाँ पर साइनस में इन्फ्लेमेशन वगैरह हो जाता है, ठीक है, तो उससे बेसिकली पेन होता है। Rinsing the nose with saline solution, उसमें भी बोला जाता है कि जो सलाइन सोल्यूशन है उससे आपको नोज को रिंस करना है, वो चीज़ कहा जाता है। अपार्ट फ्रॉम दिस, किसी का जो नोज है उसमें स्ट्रक्चरल डिफॉर्मेशन की वजह से Sinusitis है तो उसका सर्जरी भी कराना पड़ता है। बाकी ये सारा चीज़ आपको फिजिशियन बता देते हैं। तो आई होप इन सबसे आपको Sinusitis के बारे में कंप्लीट डिटेल्स पता चल गया होगा। Thank you so much.